वो रोपिएगा बबूल, अब 20-20, 30-30, 40 साल से बैठा के रखिएगा 10 ठो सबसे ज़्यादा काबिल अफसर यही लोग हैं, और काबिल अफसर बिहार में नहीं है। अब डेवलपमेंट की गति रोक दिया है नरेंद्र मोदी बिहार का। इससे sobha ohatker की छवि पर नहीं पड़ेगा, इससे सरकार और नीतीश कुमार के नेतृत्व पर पड़ेगा।
अग्निशमन विभाग की डीजी sobha ohatker ने जिस तरह से विकास वैभव को गालियां दी थी, ये आरोप खुद विकास वैभव ने ट्वीट कर लगाया था कि मुझे एकांत में मां बहन की गालियां दी गई और इसको लेकर अब सियासत शुरू हो गई है। भले ही विकास वैभव ने ट्वीट डिलीट कर दिया, 60 दिनों की छुट्टी पर चले गए, लेकिन अब सियासत तो इसको लेकर ज़रूर गर्म है और कहीं ना कहीं अब इसका प्रभाव पड़ेगा नीतीश कुमार की सरकार पर। ये कह रहे हैं जाप सुप्रीमो pappu yadav. क्या कह रहे हैं जाप सुप्रीमो, पहले सुने।
ये कौन के भैया अधिकारी तो वो रोपिएगा बबूल, अब 20-20, 30-30, 40 साल से बैठा के रखिएगा 10 ठो सबसे ज़्यादा काबिल अफसर यही लोग हैं, और काबिल अफसर बिहार में नहीं है।
नहीं, अधिकारियों के द्वारा लगातार जो गाली।
सब भागने के लिए यहाँ से दे दिया है दिल्ली कि अब नहीं रहेंगे यहाँ। जब देख रहा है कि इकोनॉमी दे नहीं रहा है, सब रोक दिया पैसा भारत। अब डेवलपमेंट की गति रोक दिया है नरेंद्र मोदी बिहार का। बहाली करने वाला भी पैसा जो शिक्षक का बहाली है वही देंगे। तो जब आप पैसे रोक दीजिएगा और जो लोग मलाई खाए यहाँ पर बैठ के अफसर सब, अब sobha ohatker जी लेडीज हैं, उनके बारे में क्या कहना, लेकिन मर्यादाओं का ख्याल तो रखना ही पड़ेगा। vikas vaibhav एक अच्छे अफसर हैं और उनका सम्मान होना चाहिए। अहंकार में कोई संस्था नहीं चली है किसी भी कीमत पर, चाहे छोटा अफसर हो या बड़ा अफसर हो, चाहे सिपाही हो चाहे एसपी हो, उनके साथ परिवार के दृष्टि से अनुशासन सब पर लागू होता है, बड़े और छोटे पर लागू नहीं होता है। डिसिप्लिन सबके लिए महत्वपूर्ण है।
कार्रवाई की मांग कर रहे हैं आप?
कार्रवाई का कौन मांग करेंगे हम भाई? भाई जो वैभव जी ने आरोप लगाया है, जांच तो होना ही चाहिए। जांच हो करके या तो गिल्टी उसको गलती माननी चाहिए अपने सबॉर्डिनेट से। आप सबॉर्डिनेट को नीचा करके, आप अपमानित करके आप बेहतर सरकार या बेहतर संस्था या बेहतर जिला नहीं चला सकते हैं। सबॉर्डिनेट से ही ना काम लेना है आपको, सिपाही से ना काम लीजिएगा। जो काम करे सुई क्या करे तलवार। तो आप ऊपर से नीचा सबका महत्व है, दशमलव का, कोमा का, हैफन का, रेफन का, सबका महत्व है। डीजी या मुख्यमंत्री प्राइम मिनिस्टर अलाउद्दीन के चिराग नहीं ना है, एमएलए भी तो चुन के आते हैं ना, तो एमएलए का भी महत्व है, मुख्यमंत्री का भी महत्व है। तो एमएलए के बगैर रेस्पेक्ट के मुख्यमंत्री अकेले नहीं चल सकते। इसीलिए sobha ohatker जी को एक्सक्यूज करना चाहिए, अन्यथा सरकार लगातार जिस तरीके से हो रही है इससे सरकार की छवि पर पड़ता है। इससे sobha ohatker की छवि पर नहीं पड़ेगा, इससे सरकार और नीतीश कुमार के नेतृत्व पर पड़ेगा।
ये आप समझ लीजिए।
साफ तौर पर pappu yadav ने कहा है कि अपने ऊपर से नीचे तक सभी अधिकारी और कर्मचारियों का सम्मान होना चाहिए और इस तरह से जो sobha ohatker गालियां दे रही हैं तो वो महिला हैं, उस पर हम क्या बोले, लेकिन इससे sobha ohatker की छवि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। प्रभाव पड़ेगा तो नीतीश सरकार पर, क्योंकि इसके पहले भी एक वरिष्ठ आईएएस अफसर के के पाठक अपने सहकर्मियों को और बिहारियों को गाली दे रहे थे और इसी तरह का एक मामला एक बार फिर से सामने आया है, जहां एक वरिष्ठ IPS अधिकारी अपने नीचे के अधिकारी को गालियां दे रही। कहीं ना कहीं अब लगातार जो अधिकारी इस तरह से गाली दे रहे हैं, उससे नीतीश सरकार की कहीं ना कहीं नकारात्मक छवि जो है वो जनता के सामने आ रही है कि किस तरह से नीतीश सरकार के अधिकारी गाली दे रहे हैं। एक ओहदे पर बैठे ये व्यक्ति इस तरह की शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं जो कहीं ना कहीं उचित नहीं है और जनता के मन में भी इसको लेकर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें the HD news के साथ और देखते रहें the HD news.
Ashirwad EasyCon group, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो।